हमने लास्ट क्लास के अंदर क्या स्टार्ट किया था सर? सेट ऑफ और carry forward. Set off and carry forward के अंदर क्या बोला था कि हम एक हेड की इनकम को दूसरे हेड की इनकम से set off अगर करते हैं तो ऐसे set off को क्या बोलते हैं बताइए? एक हेड के set off को दूसरे हेड के set off से अगर हम करते हैं तो ऐसे हेड को क्या बोलते हैं? ये था हमारा एक हेड, तो इसे क्या बोलते हैं हम? इंटर हेड। एक हेड के set off को दूसरे हेड के set off से करते हैं। तो अगर हम करते हैं एक सोर्स के दूसरे सोर्स से set off को तो क्या बोलते हैं हम? इंट्रा हेड set off बोलते हैं। तो ये इंटर हेड और इंट्रा हेड, इसके साथ साथ हमने कुछ एग्जाम्पल भी देखे थे और इंट्रा हेड और इंटर हेड set off देख लिए थे। यानी सर मैं अगर आपके सामने एक क्वेश्चन लिखूं, बड़ी सीधी सी बात है, अगर मैं आपको बोलूं सेक्शन नंबर 70, सेक्शन 70 कहता है intra head set off. Section 70 कहता है intra head set off. Sir intra head set off क्या होता है? मतलब जैसे फॉर एग्जांपल मैं थोड़ा रिमाइंड भी करा दूं, जो नए बच्चे होंगे उनको थोड़ा समझ में आ जाएगा। जैसे मेरा बिजनेस है और ये बिजनेस क्लॉथ का है, 5 लाख रुपए का मेरा प्रॉफिट, और एक और बिजनेस है ये मेरा स्टील का है और यहाँ पे मेरा 2 लाख रुपए का हमारा लॉस है, तो हमें जो टैक्स देना है ना वो 3 लाख पे देना है। तो जो ये माइनस कर रहे हैं ना that is called set off. और अगर मेरा लॉस इसकी जगह पे इंस्टेड ऑफ, अगर मैं थोड़ा एग्जांपल चेंज कर दूं यहीं पे, अगर मेरा ये 5 लाख ही है लेकिन लॉस मेरा 6 लाख है, तो यहाँ पे 1 लाख रुपए का लॉस बचा जिसको हम कर देंगे carry forward to the next year. यानी सर लॉ ने ये बताया हमें, लॉ ये कहता है, आ, कुछ बच्चों का रिक्वेस्ट आ रहा है शायद, लॉ हमें ये कहता है सर पासिंग के लिए कौन कौन से चैप्टर करने हैं भाई, अभी बहुत टाइम है, आप पासिंग आराम से हो सकते हो, मैंने सब कुछ डाल दिए हैं और आप जाके देखेंगे कंटेंट के अंदर कि income tax को कैसे पढ़ना चाहिए, कौन से चैप्टर करना चाहिए, सारी वीडियो मैंने डाल दिया है, आप देखेंगे। फिर भी डाउट आता है मैं वॉइस एसएमएस के साथ सभी को कम्युनिकेट करता रहूंगा। सर हम बात करते हैं सर, रूल कहता था सर इंट्रा हेड के अंदर सर सेम ईयर में आप बिजनेस को set off कर सकते हो। अब हम पढ़ने वाले हैं सर इसके एक्सेप्शन, सर इसके पढ़ने वाले एक्सेप्शन, बोर्ड पे ध्यान दीजिए, ये रूल के कुछ एक्सेप्शन है।
सर एक्सेप्शन का मतलब आप सेम हेड से सेट ऑफ ही नहीं कर सकते सर, यानी intra head set off allowed ही नहीं है सेम हेड से। अगर मैं बिजनेस की बात करूं तो बिजनेस में बहुत सारे कैटेगरी था जिसमें से मैं एक एक करके बिजनेस का मैं एक्सप्लेन करता जाऊंगा। जैसे बिजनेस की बात करते हैं, बिजनेस के अंदर हम बात करते हैं फॉर एग्जांपल आपका speculative business, speculative business, speculative business. Sir ये स्पेकुलेटिव बिजनेस होता क्या है? और जो मैं आज की क्लास में देखो जो पहले किया था वो तो एग्जाम में वो भी आ सकता है, लेकिन आज करेंगे उसी में से एक क्वेश्चन आएगा आपका, तो आप ध्यान से बिल्कुल सुनिएगा। तो स्पेकुलेटिव बिजनेस क्या होता है, एक एग्जाम्पल मैं लेता हूं आपके सामने, ध्यान से सुनिएगा। मैं बेसिक सा एक एग्जाम्पल लेता हूं। लॉ क्या कहता है, मान लो अभी हाल फिलहाल में आपने कई बार अपने लाइफ में सुना होगा कि इस प्रोडक्ट का शॉर्टेज हो गया, ये नहीं मिल रहा है। और बेसिकली नहीं मिलने से अगर मैं बात करूं तो ज़्यादा से ज़्यादा जो पॉपुलर है ना वो प्याज का है। कई बार ऐसा हुआ था बीच में, अभी हाल फिलहाल भी हुआ था, प्याज सौ रुपये किलो तक हो गया था, मिलना बंद हो गया था, बहुत रियल मिलने लग जाता है। सर ऐसा क्या होता है कि प्याज हमारा या कोई कमोडिटी प्रोडक्ट बोलते हैं बेसिकली क्या होता है, मान लेते हैं मैं एक वेजिटेबल सेलर हूं, एक वेजिटेबल सेलर, और मैं बहुत बड़े लेवल पे व्यापारी हूं, बहुत ले, बड़े लेवल पे, छोटे मोटे काम नहीं करता मैं, बड़े लेवल पे। और जितने भी सब्जियां हैं वो सब्जियां सारी आती है एक जगह होता है, और उस जगह को हम मंडी का नाम देते हैं, बेसिकली मंडी का नाम देते हैं हम। और मंडी की बात करें तो यहाँ पे दिल्ली के अंदर सबसे फेमस कौन सा है वेजिटेबल के लिए, सबसे क्या आ गया ये, सबसे फेमस है हमारा आजादपुर, ठीक है, बहुत बड़ी मंडी है आजादपुर। लेकिन मैं बोलूं कि यहाँ सौ करोड़ रुपए की डेली टर्नओवर होती है तो नहीं होती होगी, कमी होती है। तो आजादपुर सब्जी मंडी एक बड़ी मंडी है जहां से पूरे ऑल ओवर, मेरा मानना है कि दिल्ली को लगभग लगभग सप्लाई यहीं से ही होता है।
अब यहाँ पे कितने सारे दुकानदार होंगे, बहुत सारे यहाँ पे होलसेलर बैठे हुए हैं, रिटेलर तो कम है, यहाँ बहुत सारे क्या है सर, यहाँ बहुत सारे होलसेलर बैठे हुए हैं। अगर मैं होलसेलर की बात करता हूं, बहुत सारे होलसेलर बैठे हुए हैं। अब मैंने क्या करा, प्याज की बात करते हैं, अनियन की बात करते हैं, हम प्याज की बात कर लेते हैं सर, कॉन्सेप्ट समझाना है, आलू प्याज पे ज्यादा ध्यान, हम प्याज की बात करते हैं। यहां पे एक लाख किलो, एक लाख किलो, वन लाख केजी प्याज आता है डेली, एक लाख किलो प्याज आता है डेली, और वो सप्लाई होता है, धीरे धीरे बिकता है। मैंने इन सभी व्यापारी को फोन किया और मैंने इन सभी को बोला कि भैया मुझे ना प्याज लेना है, तो अवेलेबल होगा क्या? उसने बोला हाँ आने वाला है, सुबह माल आएगा, आप बताइए कितने लेने हैं। मैंने पूछा कि आपके पास माल कब तक आ जाता है? उसने बोला सर दस बजे तक सुबह, वैसे तो अर्ली मॉर्निंग आ जाता है, सुबह छः बजे माल आ जाता है, आप ले जाइए, कितने चाहिए आपको, दस बीस पचास किलो बताइए। मैंने बोला कि मंडी के अंदर मुझे करीब एक डेढ़ लाख किलो तक का प्याज चाहिए, डेढ़ लाख किलोग्राम प्याज चाहिए मुझे। मैंने ऑर्डर किया और मैं एक बहुत ही मान के चलो मंडी से हमेशा डील करता हूं, तो मेरी इतनी रेपुटेशन है कि मेरे बोलने पे वो मान जाएंगे। बोला सर डेढ़ लाख किलो तो ज़्यादा हो जाएगा, डेली मार्केट का कंजम्पशन एक खपत एक लाख किलो तक आता है। मैंने बोला एक लाख किलो कब तक आप अवेलेबल? हाँ अवेलेबल हो जाएगा। मैंने बोला सारे जितने भी एक लाख किलोग्राम प्याज है वो आप रख लीजिए, मैं पेमेंट आपको इवनिंग तक आके करता हूँ, शाम तक कर देता हूँ मैं आपको पेमेंट, या मैं दो दिन बाद आऊंगा, आप अपने पास रखिए, दो दिन में खराब थोड़ी ना हो जाएगा, मेरी इतनी गुडविल तो है ही, आप जानते ही हैं मुझे, तो आप रखिए, मैं दो दिन के अंदर आपके पास आता हूं और अपना सारा सामान ले जाऊंगा, जो भी रखने का खर्चा हो जाएगा ना वो मैं दे दूंगा आपको, खर्चे की चिंता मत करिए। कैसे रुपए किलो पड़ेगा? उसने बोला सर इतना आप सारा ही ले रहे हैं तो भाव क्या है? भाव सिंपल सी बात है सर, पंद्रह रुपए किलो आपको पड़ेगा। नेक्स्ट डे आया, नेक्स्ट डे भी कॉल किया मैंने, मैंने बोला कि और प्याज मिल जाएगा क्या? उसने बोला हाँ मिल जाएगा, आपके पहले वाला भी स्टॉक रखा हुआ है। मैंने बोला कि एक लाख किलो और स्टोर कर लो। फिर से पंद्रह पंद्रह रुपए किलो मेरे को मिल गया। दो दिनों तक मार्केट में कहीं पे प्याज नहीं है, पूरे दिल्ली के अंदर प्याज है ही नहीं।
और जब पूरे दिल्ली में प्याज नहीं है तो हर कोई डिमांड कर रहा होगा सब्जी वाले के पास, भाई प्याज नहीं आया क्या? बोला नहीं प्याज नहीं आ रहा। किसी के पास अगर पुराना पड़ा हुआ है थोड़ा बहुत चार पाँच किलो बचा हुआ, तो वो पहले तो उसने बीस रुपए किलो बिका, तो बीस रुपए में भीड़ लग गई, उसने बोला भाई खत्म हो गया। फिर थोड़ा निकाला तीस, तीस में भी भीड़ लग गई उसके पास, क्योंकि मार्केट में है ही नहीं। उसने पचास रुपए किलो बेचा तो पचास रुपए किलो भी क्या हो जाएगा, बिक जाएगा उसका। तो तो ऐसे देखा जाए तो अब मेरे पास इन सभी डीलर के कॉल आने लग गए, बोले भैया आपका मैंने प्याज रख रखा है, सारे कस्टमर मेरी जान खा रहे हैं, बोल रहे भैया किसका रखा हुआ है, मुझे दे दो, मुझे दे दो। मैंने बोल दिया है कि बिक गया, लेकिन मान रही नहीं अपना, आप सामान यहाँ से ले जाइए, नहीं तो परेशान कर रहे हैं हमें ग्राहक आके। मैंने पूछा कि अच्छा परेशान कर रहे हैं, कित, कितने रुपए किलो? बोल रहे हैं कि वो तो पता नहीं, बोल रहे हैं कि बीस, आप पच्चीस रुपए तीस रुपए किलो भी दे दो तो, लेकिन मैंने तो आपको बेच दिया है तो मैं कैसे दे सकता हूँ। मैंने कहा एक काम करो, आप मेरे लिए एक छोटा सा काम कर दो, मैं थोड़ा सा लेट हो रहा हूँ आने में, आप बड़ी सीधी सी बात है, एक छोटा काम करो, कोई भी आए ना मांगने के लिए तो उसे मना मत करो, आप इसको ना पच्चीस रुपए किलो ना बेच देना। मैंने भी बेचना ही है, आप पच्चीस रुपए किलो बेचो, पांच रुपए मैं आपको कमीशन दूंगा, चिंता मत करो, पांच रुपए मैं आपका भी दे दूंगा आपको, बस रख के। वैसे भी पहले तो कमा ही रहे हो ना, पंद्रह रुपए किलो बेचा है तो मुझे कमा ही रहे हो, पांच रुपए और ले लेना जो भी है, यानी मैं आपको बीस रुपए किलो के भाव से पेमेंट कर दूंगा आते ही, और आप पच्चीस रुपए किलो बेचो। मंडी के अंदर उसने अनाउंसमेंट कर दिया कि भाई पच्चीस पच्चीस रुपए किलो प्याज बिक रहा है, तो सारा प्याज इंस्टेंटली, क्योंकि जब किसी चीज का शॉर्टेज होता है ना तो घर वाले क्या करते हैं, एक किलो की जगह पे चार किलो खरीद लेते हैं। जैसे लॉकडाउन के अंदर बहुत सारी चीजें ऐसी थी, लोगों ने बहुत ज्यादा ज्यादा खरीद लिया, तो कहानी यही आई। तो जैसे ही अब मेरे पास दो दिन का स्टॉक पड़ा हुआ है तो वो एक दिन में, एक घंटे में ही, दो घंटे में सारा बिक गया। सभी डिस्ट्रीब्यूटर को बोला मैंने कि भैया मैं प्याज लेने के लिए आ रहा हूं। बोला प्याज लेने के लिए आ रहे हो, प्याज तो खत्म हो गया। मैंने बोला अच्छा प्याज खत्म हो गया, कितने प्याज बेचे? उसने बोला सर आपने ही बोला था दो लाख किलो थे, सारे प्याज बिक गए, दो लाख किलो प्याज बिक गए। मैंने बोला कितने रुपए? उसने बोला आपने पच्चीस रुपए बोला था, हमने पच्चीस बेचा है। मैंने बोला अच्छा आपने मुझे दिया था पंद्रह और पांच रुपए मैंने प्रॉमिस किया था, मैं प्रॉमिस कर रहा हूं, तो आपके हो गए बीस, तो दो लाख किलो आपने बेचा था तो बीस रुपए काट के फिर भी पांच रुपए बचते हैं, तो पांच रुपए के हिसाब से दो दस लाख रुपए मेरे अकाउंट में डलवा दीजिए आप, क्योंकि पैसा तो इन्हीं के पास है पच्चीस रुपए किलो के हिसाब से। इनका बनता कितना था, पंद्रह मुझे दिया था, पांच मैंने कमीशन ऑफर किया था तो बीस, तो इसने पच्चीस रुपए से सब बेच दिया तो पांच रुपए मेरा था। तो मैंने बोला पांच रुपए एक किलो पे मेरी कमाई हो रही है, दो लाख किलो पे कितने होंगे, दस लाख रुपए, दस लाख रुपए मेरे अकाउंट में जमा करवा दीजिए। दैट इज ब्लैक मार्केटिंग जिसे हम कई बार बोलते हैं। अब यहां पे देखो मैंने दस लाख रुपए कमा लिया और ये मेरा इंटेंशनली, मैं प्याज खरीदता नहीं इसको, मुझे पता था कि मैं अगर इसको होल्ड कर दूं ना दो दिन तक, तो दो दिन तक जैसे ही मैं होल्ड करूंगा ना तो ऐसी कहानी आएगी, सिचुएशन आएगी। मैंने एक रिस्क लिया और दो दिन होल्ड करने में क्या, मैंने दो दिन होल्ड करके थोड़ा बहुत माहौल बनाया और मैंने उसको दस लाख रुपए कमा लिया। तो जो ये कमाई है ना, ये कमाई रेगुलर नेचर की होती है कई लोगों की।
इसको बोलते हैं स्पेकुलेटिव इनकम। जो मैंने 10 लाख रुपए कमाया है ना, ये स्पेकुलेटिव। सर स्पेकुलेटिव इनकम वो इनकम होता है जो हम कमोडिटी में डील कर रहे हैं, लेकिन without physical movement of goods, मतलब सामान को बिना खरीदे और बिना बेचे आप पैसे कमा लेते हो, तो उसको क्या बोला जाता है, हमारा स्पेकुलेटिव इनकम बोला जाता है। ऐसा ही हमारा होता है शेयर बाजार के अंदर। शेयर बाजार के अंदर भी एक डेरिवेटिव का भी कॉन्सेप्ट होता है, आगे आप पढ़ोगे। और इसी तरीके से आपका होता है, जैसे मान लेते हैं, मैं सिंपल सी बात करूं, गोल्ड की बात करता हूं। गोल्ड आज पचास हजार रुपए तोला है। अगर आपको गोल्ड खरीदना है ना, तो गोल्ड खरीदने के लिए आपके पास अगर मान लो, सपोज करो, मैं अगर बात करूं, आपके पास अगर एक लाख रुपए है ना, तो आप सौ तोला गोल्ड खरीद सकते हो। जबकि एक लाख रुपए में कितने तोले गोल्ड आएंगे आपके पास? दो तोला। लेकिन आप कितना खरीद सकते हो? सौ तोला गोल्ड खरीद सकते हो। अगर आप सौ तोला गोल्ड खरीद सकते हो, मेरे को सिर्फ एक लाख देना और बाकी बोला कि जितना बाकी का बैलेंस बच गया ना, आप महीने के एंड तक दे दीजिएगा। मैंने एक लाख रुपए एक टोकन मनी दिया, सौ तोला गोल्ड मेरे नाम पे हो गया। इसी तरीके से क्या होता है, मैं बहुत सारा जब गोल्ड खरीद लूंगा कम पैसे देके ज्यादा, मार्केट में क्या हो जाएगा, शॉर्टेज। मेरे को गोल्ड दिया नहीं है उसने, बोला अगले महीने पैसे दोगे, अगले महीने ले जाना। ये सारा ऑनलाइन इलेक्ट्रॉनिक वे में ट्रांजैक्शन होता है, जिसे हम कमोडिटी मार्केट भी बोलते हैं, एमसीएक्स भी बोलते हैं जिसको हम। एक होता है हमारा एनएससी, एक होता है हमारा एनएससी तो हो जाता है हमारा शेयर बाजार के लिए, उसके साथ हमारा कमोडिटी होता है जिसे बोलते हैं एमसीएक्स, एक होता है एनसीडीएक्स। ये दोनों स्टॉक मार्केट के अंदर चलते हैं। तो यहां पे सट्टा बाजार ही चलता है। तो मैं कह सकता हूं एक तरीके से मैंने सट्टा जुआ ही खेला वहां पे। तो ऐसे इनकम को बोलते हैं स्पेकुलेटिव है, ये हमारा बिजनेस ही। तो बोला गया sir speculative business, sir business अगर देखा जाए गवर्नमेंट के नजरिए से तो पब्लिक के भलाई के लिए तो नहीं लग रहा। तो बोला गया स्पेकुलेटिव बिजनेस क्योंकि ये एक्चुअल में बिजनेस इनकम है, ये है हमारा business income, but can not be set off, cannot be set off from other business income. यानी सर ये जो हमें लॉस दे रखा है, स्पेकुलेटिव लॉस हुआ, तो ऐसे लॉसेस हमारे बिजनेस लॉसेस हैं। यहां पे तो सर सुनाया आपने कि एक बिजनेस दूसरे बिजनेस से सेट ऑफ हो जाता है, सेम हेड का हो तो बिल्कुल ट्रू है, लेकिन इसके भी कुछ क्या सीख रहे हैं हम, एक्सेप्शन सीख रहे हैं सर। एक्सेप्शन के अंदर अगर स्पेकुलेटिव बिजनेस से लॉस हुआ तो वो सिर्फ सेट ऑफ होगा सेम स्पेकुलेटिव बिजनेस से ही किसी तरीके से, ना कि किसी अदर बिजनेस से। सेम का मतलब मेरा शेयर बाजार में सट्टा बाजारी कर रहा हूं, वहां से लॉस हो गया, और दूसरी तरफ मैंने क्या करा, कमोडिटी के अंदर मैंने कोई सट्टा लगाया, वहां से प्रॉफिट हो गया, तो आपस में क्या हो सकता है, सेट ऑफ हो सकता है। सर अगर इसका सेट ऑफ नहीं कर पाए तो आपको क्या होगा सर, आपको होगा लॉस। लॉस अगर हुआ तो लॉस को आप क्या करोगे, लेकिन लॉस को कैरी फॉरवर्ड करने के लिए कंडीशन रखा हुआ है सर इन्होंने कि आपको आईटीआर फाइल करना होगा। आईटीआर आपको फाइल करना होगा सर। आईटीआर फाइल का क्या डेट होता है हमारा? 31 तारीख होता है, 31 जुलाई, 31 सात तक आपको आईटीआर फाइल करना होगा। अगर आपने आईटीआर फाइल ही नहीं किया तो आप लॉस को भी कैरी फॉरवर्ड नहीं कर सकते। आपका किस्मत इतना खराब चल रहा है कि लगातार कई सालों तक आपको लॉस जा रहा है, तो आपका हर साल का लॉस ना एक अपने आप में अलग इंडिविजुअल माना जाता है। इस लॉस को कब तक कैरी फॉरवर्ड करेंगे सर? अगर लॉस हो गया, हमें प्रॉफिट हुआ ही नहीं आने वाले 20 साल 30 साल तक, तो क्या ये लॉस कैरी फॉरवर्ड होता जाएगा? नहीं। इस लॉस को कैरी फॉरवर्ड करने की एक एज है, सिर्फ और सिर्फ 4 साल तक। अगर 4 साल तक आप इसको सेट ऑफ कर पाए तो ठीक है, अदरवाइज आपका ये लॉस क्या हो जाएगा, लैप्स हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। इस लॉस को आप कैरी फॉरवर्ड भी नहीं कर पाएँगे, ठीक है, इस लॉस को भी कैरी फॉरवर्ड नहीं कर पाएँगे। तो यहाँ तक बात समझ में आया? तो स्पेकुलेटिव बिजनेस लॉस कौन सा होता है? वो लॉस जिसके अंदर हम प्रॉफिट तो कमा लेते हैं या फिर लॉस हो जाता है, जिसके अंदर गुड्स का हम फिजिकल मूवमेंट नहीं करते हैं। इस लॉस को दूसरे बिजनेस के, वैसे क्या था रूल 70 कहता है सर सेम हेड में सेट ऑफ कर लो, लेकिन एक्सेप्शन आ गया सर, बिजनेस के लॉस को, ऐसे बिजनेस के लॉस को किसी अदर बिजनेस से सेट ऑफ नहीं होगा, इसकी आईटीआर फाइल करना मैंडेटरी है। लाइफ कितनी है इसकी सर? 4 साल। पहला एक्सेप्शन हमने यहाँ पे कर लिया। सर सेकंड एक्सेप्शन पे आते हैं, exception number 2, specified business. Sir specified business कौन से हैं? वो बिजनेस जिनका ना बिल्कुल अलग ही काम करने का तरीका होता है, बिल्कुल अलग, जैसे होटल, जैसे आपका कोल्ड हाउस एग्रीकल्चर के लिए। कोल्ड हाउस क्या होता है, जैसे आप देखते हो ना सामान को रखते हैं, वेयर हाउस होता है, तो इसका भी बहुत बड़ा काम होता है जहां पे वो फ्रीजर, डीप फ्रीजर जिसे बोलते हैं, सामान रखते हैं, वेजिटेबल वगैरह, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट को एग्री कमोडिटी, क्योंकि आप देखते हो ना कई बार सामान बहुत दिनों तक खराब नहीं होता, तो वहां पे रखा जाता है। तो जिनका ये बिजनेस ही होता है किराए पे देते हैं, तो ऐसे बिजनेस को बोला गया कि भाई तुम्हारा बिजनेस बड़ा यूनिक बिजनेस है, ये स्पेसिफाइड आपका एक बिजनेस है। तो यहाँ पे भी बोला गया कि अगर कोई स्पेसिफाइड बिजनेस होगा तो इसका भी स्पेसिफाइड बिजनेस को सेम लाइन लिखा गया है यहाँ पे। क्या लिखा गया सर? कि इस तरीके का बिजनेस के लॉसेस को Business income but can not be set off from other business. Sorry मैंने बिजनेस इनकम लिख दिया, बिजनेस लॉस लिखना था मुझे, ये थोड़ा सा गलत हो गया। हमारा बिजनेस लॉस की बात चल रही है तो लॉस पे चलेंगे, ठीक है ना। सेम लाइन मैंने यहां लिख दिया। सर क्या है हमारा यहां पे? बिजनेस लॉस। बिजनेस लॉस इसके अंदर स्पेसिफाइड बिजनेस के अंदर क्या आता है आप देखेंगे वहां पे जाके, तो 35 एडी है सेक्शन, 35 एडी में सेक्शन लिस्ट है और इसके अंदर आपका स्कूल भी आ जाता है, आपका कुछ ऐसे बिजनेस जो मान के चलो बहुत जरूरी है, तो इस टाइप के बिजनेस को कहते हैं। तो इसके लॉस को कैरी फॉरवर्ड करने के लिए भी आपको आईटीआर आपको फाइल करना है। अगर आपने आईटीआर फाइल ही नहीं किया तो सर भूल जाइए आपका लॉस कैरी फॉरवर्ड होगा। सर इसकी लाइफ क्या है, लाइफ क्या है इसकी, यानी कितने सालों तक आप इस लॉस को कैरी फॉरवर्ड, यहां पे आपका कितने सालों तक जाएगा, हर किसी के लिए नॉर्मली ना 8 ईयर है, ठीक है, हर किसी के लिए कितना है 8 ईयर। लेकिन एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जिसके लिए अनलिमिटेड भी है, उसमें से एक ये है स्पेसिफाइड बिजनेस जिसके लिए अनलिमिटेड है, एक अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन है। इसके लाइफ को मैं बाद में लिखूंगा, एक बार थोड़ा सा चेंजेस आया हुआ है, आप सिर्फ इसमें ये रखिएगा। दूसरा एक्सेप्शन कौन सा, स्पेसिफाइड बिजनेस 35 एडी सेक्शन देखना चाहते हैं ना, क्या आता है सर सेक्शन 35 एडी सेक्शन क्या आएगा आपका, 35 एडी आएगा। यहां तक देखिए कोई डाउट? कौन से क्लास के लिए?
सर स्पेसिफाइड बिजनेस के लॉस कितने ईयर कैरी, अभी मैं बता देता हूं, रुक जाइए रुक जाइए, पहले हम बात करते हैं स्पेसिफाइड का, मैं अभी बता दूंगा। थोड़ा सा इसमें कंफ्यूजन है, थोड़ा अमेंडमेंट आया हुआ है, हाउस प्रॉपर्टी में भी अमेंडमेंट था, तो एक बार हम देख के कर लेंगे अभी। सर सेकंड स्पेसिफाइड के बाद सर तीसरा हॉर्स, बेसिकली ये है owing and maintaining, owing and sir ये भी बिजनेस था हमारा, स्पेसिफाइड स्पेकुलेटिव बिजनेस था। और मैं अगर होटल की बिजनेस की बात करूं तो वो भी हमारा बिजनेस ही है। एक कई लोगों का ऐसा काम होता है ओइंग एंड मेंटेनिंग, मतलब घोड़े को ट्रेनिंग देना, तैयार करना, तो वो भी एक तरीके का बिजनेस होता है जो कि पार्टिसिपेट करता है किसमें, हॉर्स रेसेस के अंदर। तो अब तो रेसेस का इतना ट्रेंडिंग मैं तो कभी गया नहीं, ना मैंने कभी देखा, तो मुझे तो पता नहीं है। दिल्ली के अंदर भी वैसे एक जगह है जहाँ पे बोलते हैं कि होता है, और मुंबई के अंदर कुछ जगह है जहाँ पे ये ट्रेंडिंग में रहता है, जहाँ पे बिट मतलब लोग बाग क्या करते हैं, सट्टा लगाते हैं एक तरीके से। तो जो वो जो वहाँ पे जो भी हॉर्स है उस हॉर्स को ट्रेन करने के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन होता है वो, तो उनके बिजनेस से भी लॉसेस हो सकता है। तो ऐसे बिजनेस से अगर लॉसेस हुआ तो ये बिजनेस भी एक यूनिक बिजनेस है। तो अगेन कहा जाएगा कि सर अगर ऐसे बिजनेस से लॉसेस हुआ तो इसका जो लॉस होगा उस लॉस को अगर आप चाहते हो ना कि सेट ऑफ कर लो तो दैट इज नॉट पॉसिबल। उस लॉस को सेट ऑफ करने के लिए नहीं किया जा सकता। अगेन मैं सेम लाइन रिपीट करने जा रहा हूं कि business loss but can not be set off from other business income. यानी सर अगर ओइंग एंड मेंटेनिंग का लॉस हुआ और अगर स्पेसिफाइड बिजनेस से प्रॉफिट हुआ, दोनों को सेट ऑफ कर ले क्या? नहीं कर सकते सर। सर अगर ओइंग और मेंटेनेंस का हुआ और स्पेकुलेटिव का हुआ प्रॉफिट तो दोनों को सेट ऑफ कर सकते हैं क्या? नहीं कर सकते। ये क्या देख रहे हैं हम, एक्सेप्शन केस देख रहे हैं। एक्सेप्शन था हमारा, ये क्या था हमारा, देखिए अभी तो ये चला हमारा सिर्फ बिजनेस के लिए, और भी एक्सेप्शन केसेस है, पहले यहां तक देखिए। आ, बच्चे कह रहे हैं मे बी नो लिमिट, हाँ मैं उसका बता रहा हूँ, इसका लाइफ का नो लिमिट है, अनलिमिटेड टाइम तक करा जाता है, कुछ अमेंडमेंट है वो एक बार देख लेंगे थोड़ा सा। सर इसकी, इसके लिए लाइफ क्या है, आईटीआर फाइल करना है sir, yes sir ITR file करना है, और इसके लिए जो लाइफ है सिर्फ चार सालों का दिया हुआ है, इसके लिए लाइफ दिया हुआ है चार साल।
सर इसमें से ना एक क्वेश्चन डेफिनेटली आएगा आपका कि ओइंग एंड मेंटेनिंग का मेंटेनिंग, या फिर आपका बोला जाएगा स्पेसिफाइड बिजनेस क्या होता है, इसको एक्सप्लेन करिए, इसके लॉस को set off और कैरी फॉरवर्ड करने के रूल बताइए। तो मैं लिखूँगा उसके अंदर आपका स्पेसिफाइड बिजनेस वो बिजनेस होता है या स्पेकुलेटिव बिजनेस वो बिजनेस होता है जो मैंने यहाँ पे डेफिनेशन लिखवाया है। इसको कैरी फॉरवर्ड करने के लिए आईटीआर फाइल करना मैंडेटरी है। आफ्टर आई अगर हमने आईटीआर ड्यू डेट के बाद फाइल किया तो can not be loss carry forward. साथ के साथ इसकी एक लाइफ है, इसको हम कितने आगे सक्सीडिंग ईयर तक कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं, जो कि मैंने लिखा चार साल या नो लिमिट है, वो लिखना पड़ेगा यहाँ पे सारा। एक टेबल के थ्रू भी मैं समझा दूँगा, अभी हम देख लेंगे। पहले यहाँ तक कोई दिक्कत है, यहाँ तक सब समझ में आ रहा है, हम सीख के आ रहे हैं, पता है ना आपको। सेक्शन इकहत्तर कहता है सर, इन सभी के सेक्शन अलग है, मैं सेक्शन मेंशन नहीं करता क्योंकि बच्चे फिर थोड़ा कंफ्यूज ना हो जाए। मैं कह रहा हूँ सेक्शन सेवेंटी यहाँ लिख दिया कि बोला गया इंट्रा हेड set off. कल सो आपने सर यही सीखा था कि सेम बिजनेस की इनकम को बिजनेस की इनकम से set off किया जा सकता है कभी भी, लेकिन उसमें भी एक्सेप्शन आ गया sir, same source of income same head से set off नहीं हो रहा, कुछ ये एक्सेप्शन है जैसे स्पेकुलेटिव या स्पेसिफाइड या हॉर्स रेस का। सर और क्या क्या हो सकता है, चलिए आगे आते हैं। कितने हमारे एक्सेप्शन हो गए यहाँ, कितने हो गए, चौथे पे आ जाते हैं। Lottery income, sir lottery income और यहां पे कुछ और वर्ड है, क्रॉस पजल इनकम या कार्ड गेम, इस तरीके का जो इनकम, जैसे कि आप इसके अंदर आप आईपीएल भी रख सकते हो, इसके अंदर आप और भी जो कि सट्टा लगता है जहां पे उसे भी रख सकते हो। हालांकि ये बिजनेस नहीं है, लेकिन आपका ये बोला गया कि ये जो इनकम है ना, कई लोगों का व्यापार भी रहता है, ये जो इनकम है ना, ये हमेशा इसका अगर लॉस हुआ तो can not be set off and, ध्यान देना, और can not be carry forward. Sir इसके लॉस को ना तो आप set off करेंगे और ना ही कैरी फॉरवर्ड करेंगे, यानी आपका लॉस हो गया तो हो गया। इसके ऊपर ना गवर्नमेंट क्या चाहती है कि गवर्नमेंट थोड़ा सा चाहती है स्ट्रिक्टनेस दिखाना। मान लेते हैं आपने कार्ड खेला, कार्ड समझते हो ना, ताश खेलना, ठीक है ना, आपने ताश खेला, ताश खेलने में देखा है कि बहुत लोग पैसे कमा भी लेते हैं, कैसीनो वगैरह में जो खेल के आ रहे हैं उसकी हम बात कर रहे हैं, ठीक है। लॉटरी कौन सा होता है, दिल्ली के अंदर तो लॉटरी नहीं है, लेकिन मुंबई में शायद अभी भी लॉटरी चलता है, और कई जगह तो मूवी में भी इसका जिक्र किया गया कि दस रुपए का लॉटरी निकलता है और दस रुपए में फिर एक करोड़ रुपए बन जाते हैं कई बार, लेकिन वो जिन जीवन में बहुत कम ही टाइम आता है, पता चलता है दस के एक करोड़ बनाने में हमारे दो करोड़ भी चले जाते हैं।
तो सर ऐसे चीजों को ना गवर्नमेंट बैन करना चाहती है। क्यों बैन करना चाहती है सर? गवर्नमेंट का इंटेंशन है कि भैया इससे लोगों का घर बर्बाद हो रहा है, और ये बड़े लोग नहीं करते ज्यादा, छोटे तबके के लोग करते हैं, क्योंकि उनको करोड़पति जल्दी बनना है। जो बड़े ऑलरेडी करोड़पति है वो क्यों खरीदेंगे लॉटरी, बोलेंगे अपने बिजनेस पे ध्यान देंगे हम। तो ज्यादा से ज्यादा दिक्कत छोटे लोगों को आ जाती है, लेकिन फिर भी कई लोग इसके अंदर इन्वॉल्व रहते हैं। तो बोला गया भैया पनिशमेंट देंगे। जैसे मान लो दिवाली आया, कई लोगों को तो ऐसा होता है, पता नहीं मैंने देखा है कई, अब तो कम ट्रेंडिंग हो गया, दिवाली है, वैसे गाँव रूरल एरिया में चलता है, दिवाली है तो भैया ताश खेलना पक्का है, होली है तो पीना पक्का है, मतलब ट्रेंड है, एक चीज ना डिसाइड कर रखा है कि इस टाइम पे ये काम हमें करना है। अब दिवाली है, उसने क्या करा भैया, दिवाली के अंदर सबसे पहले तो कार्ड खरीद के लाया, और कार्ड खरीद के लाया, कार्ड मान लेते हैं सौ रुपए का खरीदा उसने, और कार्ड खेलने भी लगा, तो कार्ड खेलने के बाद उसने जीत लिया, विन कर लिया। सर कार्ड खेलने के बाद उसने पांच सौ रुपए कमा लिए। अब पांच सौ रुपए कमा लिए, गवर्नमेंट बोलता है अच्छा आप गलत काम कर रहे हो, लेकिन हम आप टैक्स दोगे तो हम मान लेंगे आप सही काम कर रहे हो। आपका पांच सौ रुपए की इनकम है, तो नॉर्मली बोला जाता है कि भैया जब कभी भी आप इनकम कमाते हो तो उस इनकम को कमाने में जो भी एक्सपेंसेस लग जाते हैं उस एक्सपेंसेस को उस इनकम में से माइनस करिए, नेट करके आप क्या करिए उस पर टैक्स दीजिए। गवर्नमेंट आपने बोला सर मेरा प्रॉफिट कितना है पांच सौ का, माइनस कर देते हैं, मैंने क्या खरीदा, कार्ड खरीदा था, यानी ताश की गड्डी खरीदी सौ रुपए का, तो मेरा प्रॉफिट कितना हुआ चार सौ। गवर्नमेंट ने बोला नहीं ऐसा नहीं होता, आपकी इनकम बहुत यूनिक इनकम है तो आपको ये नहीं करने दिया जाएगा, और ये कितना रहेगा आपका पांच सौ रुपए रहेगा। और पांच सौ रुपए का साथ साथ बोला सर मेरी इनकम पांच लाख रुपए से नीचे है, मैं इंडिविजुअल हूं, सत्तासी ए, आपको याद होगा ये सेक्शन भी पढ़ाया था आपने और बताया हुआ है। उसने बोला भैया कुछ नहीं मिलेगा आपको, पांच सौ रुपए पे सीधा तीस परसेंट का टैक्स देना पड़ेगा और आपके लिए कोई बेनिफिट नहीं अवेलेबल है। तो यानी तीस परसेंट टैक्स जाएगा, कोई खर्चा माइनस भी नहीं कर सकते, ये स्पेशली प्रोविजन है इस तरीके से। तो कह, कहा गया था वैसे एक सोर्स से इनकम की दूसरे सोर्स से लॉसेस को सेट ऑफ, तो ये इतना आ, मतलब कि स्ट्रिक्ट प्रोविजन बनाया गया कि आप लॉस को सेट ऑफ तो भूल जाओ, कैरी फॉरवर्ड भी नहीं कर सकते। आप मान लेते हैं कि आपने दिवाली पे सेम एक ही साल में दिवाली होली आता है, अलग अलग साल में आता है, एक ही साल में दिवाली पे आपने खेला पांच हजार रुपए जीत गए, और होली पे आपने दो हजार रुपए का नुकसान कर लिया, तो नेट में देखा जाए तो तीन हजार कमाए ना, गवर्नमेंट बोलेगा भैया नुकसान तुम्हारा है, प्रॉफिट प्रॉफिट हमारा है, तो जो पांच हजार रुपए पे आपने पैसे कमाए उस पांच हजार पे तीस परसेंट का सीधा क्या दे दो, टैक्स दे दो। और ये लीगली कैसीनो वगैरह में यही होता है, पहले ही वो टैक्स काट के आपको पैसे देते हैं। अब जो सामने आसपास देखा होगा पार्क वगैरह में खेलते रहते हैं, उनको तो पता ही नहीं चलता गवर्नमेंट को, तो उस इनकम पे ध्यान नहीं देना, क्योंकि अगर वो पकड़े जाते हैं तो जेल चले जाते हैं। और कैसीनो में जाओगे आप खेलने, ताश खेलने ही जाओगे, देखो एक पार्क में बैठ के खेल रहे हो ताश, अब पुलिस वाले आएंगे उठा के ले जाएंगे आपको। एक कैसीनो में जा रहे हो आप ताश खेलने के लिए, पुलिस वाले बाहर बोलेंगे खड़े रहेंगे कि किसी के साथ कोई दिक्कत ना हो जाए, दोनों जगह सेम है। फर्क ये है वहां पे लीगल तरीके से गवर्नमेंट को टैक्स दिया जा रहा है, ये टैक्स नहीं देंगे तो मारो इनको, पार्क में जो खेल रहे हैं। तो ये कहानी है। तो सर एक ये भी एक्सेप्शन हमारा केस है, ये भी क्या है हमारा एक एक्सेप्शन केस है। सर अगला पांच, एग्जेम्प्टेड, एग्जेम्प्टेड इनकम या एग्जेम्प्टेड, मैंने एक नॉर्मली प्रॉपर सेटिंग नहीं बैठ रही था, मैंने बोल दिया सर इसका लाइफ अगर पूछोगे लाइफ कितनी है सर, जीरो ईयर की लाइफ है, इसकी कोई लाइफ नहीं है, ठीक है ना। एक आ गया क्या हमारा सर एग्जेम्प्टेड, एग्जेम्प्टेड क्या आया, एग्जेम्प्टेड हमारा इनकम, जैसे एग्रीकल्चर इनकम हिंदुस्तान में कहा जाता है कि किसान भगवान के समान है, किसान जो भी पैसा कमाएगा उसके ऊपर टैक्स नहीं लिया जाएगा, लेकिन किसान किसे कहेंगे उसकी भी डेफिनेशन एग्रीकल्चर में गिवन है, हर कोई किसान नहीं बन जाता। तो बोला गया सर किसान के इनकम पे हमारा होगा ही नहीं। किसान ने क्या करा, मान लेते हैं इसके टमाटर का बिजनेस है, टमाटो का बिजनेस है इसका, और बिजनेस के अंदर इसने क्या करा, खर्चा किया, पहले टमा-, बेचा इसने पांच लाख रुपए का और इसके ऊपर एक्सपेंस करा था इसने, एक्सपेंस क्या होगा, वही बेसिक एक्टिविटी जो होता है हमारा, बोइंग का, सीडिंग का, जो भी सारा काम है वो सारा काम है, और वहां पे छह लाख का खर्चा आ गया, किसान का एक लाख रुपए का क्या हो गया, लॉस हो गया। और यहां पे किसान का एक बिजनेस और है सर, किस चीज का बिजनेस है, क्लॉथ का, और क्लॉथ का बिजनेस कितने का है सर, और उससे प्रॉफिट आया तीन लाख रुपए। किसान कहता है कि सर एक बिजनेस से मेरा नुकसान हुआ, दूसरे बिजनेस से मेरा फायदा है, अगर मेरा तो दो लाख रुपए मुझे क्या देना चाहिए टैक्स। तो गवर्नमेंट कहता है भाई ये वाला इनकम तो आपका पूरा, अगर पांच लाख भी इनकम कमा लेते तब भी हम आपसे टैक्स नहीं लेते, क्योंकि ये तो कौन सा इनकम है, एग्रीकल्चर इनकम, और एग्रीकल्चर इनकम क्या है, एग्जेम्प्टेड है। तो एग्जेम्प्टेड ऐसा कोई पार्ट हो जो कि एग्जेम्प्टेड वाला उससे लॉस हो रहा हो उसे भूल जाओ, वो तो वैसे भी प्रॉफिट में भी आप टैक्स नहीं दे रहे थे, तो लॉस की तो कोई टेंशन नहीं है। तो इसको आप सेट ऑफ नहीं कर सकते, इनको सेट ऑफ यानी इसके ऊपर आपको अलग से पूरे तीन लाख रुपए पे टैक्स देना पड़ेगा। तो हमने किस चीज का एक्सेप्शन देखा सर, एक्सेप्शन हमने देखा कि इंट्रा हेड सेट ऑफ का। ऐसे हम अब और भी एक्सेप्शन देखेंगे किसका, इंटर हेड सेट ऑफ का। पहले यहां तक बताइए कोई डाउट क्लियर है? चार इसमें से एक्सेप्शन पूछे जा सकते हैं। अगर आपका अब आता है ना क्वेश्चन कि सेक्शन सेवेंटी डिफाइन करिए, तो सेक्शन सेवेंटी में तो पहले बताएंगे हम छोटा सा वो डेफिनेशन क्या सर सेक्शन सेवेंटी का मतलब होता है ऐसे ऐसे इनकम या लॉसेस को सेटअप करना within a same source of income से जो हो रहा है और सेम हेड के अंदर होता है। इसके कुछ एक्सेप्शन केस है और ये चारों केस वहां पे आपको पॉइंट बाय पॉइंट एक्सप्लेन करके और पूरा लिखना होगा, तब जाके आपको छह नंबर पूरे मिलने वाले हैं।